खेती में नई तकनीक के इस्तमाल से क्रिशी उत्पादन बढ़ रहा है लेकिन बढ़ते उत्पादन का फायदा किसान को नहीं मिल पा रहा क्योंकि किसानों को उनकी फसलों की उचित कीमत नहीं मिल पा रही है किसानों को मजबूरी में बहुत कम कीमत पर अपनी फसल बेचनी पड़ रही है किसानों के सामने सबसे बड़ी समस्या खरीद ना होने और अच्छा दाम ना मिलने की है किसानों की इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए महराश्ट्र के जलगाव जिले में स्थिद एरेंडोल क्रिशी उपज मंडी समीती ने ना केवल ज्वार और मक्का की खरीद की गारंटी देने का फैसला किया है बलकि इसे लागो भी किया है इसलिए अब किसानों को बड़ी रहत मिली है इसके लिए पिछले दो सब्ता से रेजिस्ट्रेशन चल रहा है लेकिन अब खरीदी भी शुरू हो गई है किसानों का क्याना है कि हर क्रिशी उपज मंडी में इस तरह की पहल होनी चाहिए ताकि किसानों को उनकी उपज का सही दाम मिल सके केंद सरकार का मोटे अनाजो की पैदावार पर फोकस है 2023 को International Millet Year घोशित किया गया है लेकिन ऐसे में अनाजो की खरीद ना होने और दाम ना मिलने की वज़ा से किसान खेती कम कर रहे है जुआर का शेतर लगातार घट रहा है ऐसे में एरंडोल तालुका की क्रिशी उपज मंडी समीती की नेक साइक सहसिक फैसला लिया है इस समीती में जुआर 2738 रुपे और मक्का 1870 रुपे प्रती कुंडल की दर्थ से खरीद की गारेंटी दी गई जुआर और मक्का की खरीद जोड़ शोड़ से शुरू हो गई है अच्चे भाव के लिए किसान सगने पहल की है अब किसानों के उनकी जुआर और मक्का की फसल का वाजिवदा मिलेगा किसानों को पहले अपनी उपज को सीधे खरीदी केंदर में लाए बिना ही रेजिस्ट्रेशन कराना होगा ओनलाइन रजिस्ट्रेशन करते समय किसानों को आधार कार्ड की जानकारी देनी होगी पिछले कुछ दिनों में ओनलाइन पंजी करण शुरू होने के बाद से अब तक 407 किसानों ने मक्का के लिए पंजी करण कराया है इससे एरंडोल और धरंगवा तालूका के किसानों को फायदा होगा वर्तमान में एरंडोल उप समीती में कृशी उतपादों की खरीद विकरी हो रही है इस तरह की पहल अगर दूसरी मंडियों में भी हो तो किसानों की एहम समस्या हल हो जाएगी लेकिन इसके लिए राजनीतिक मनशा जरूरी है प्याज उतपादक किसान भी खरीद की गारेंटी और उची दाम चाहते हैं देखना ये है कि उनकी ये मांग कब पूरी होती है सर्दियों में जब लगे वाट्रोब को अपडेट है करना तक बिग ब्लिस के कलोथिंग सेक्शन को एक्स्प्लोर है करना बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान